आई वॉच वाला मेन्यू दोनों में देखने को मिल जाता है, बट beatXP Vega कितनी ज़्यादा स्मूथ है आपको खुद ही पता चल रहा होगा। ये beatXP Vega है बेसिकली और Ambrane की मार्बल लैग कर रही है, ठीक है। जिस कंपैरिजन का आपको इंतजार था हमारे सामने आ चुका है यहाँ पे, और एक तरफ है beatXP की वेगा और एक तरफ है Ambrane की मार्बल। तो Ambrane की मार्बल का मैं रिव्यू अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, beatXP Vega का भी मैं अनबॉक्सिंग रिव्यू कर चुका हूँ, आपने देखा होगा। और दोनों में ही डिस्प्ले आपको सेम मिलती है। डिस्प्ले क्या मतलब यूआई पूरा कॉपी कर रखा है Ambrane, मतलब कब यहाँ पे बाज आएगा, एकदम एक्जैक्टली कॉपी कर रखा है। Ambrane ने पहले भी जब Ambrane वाइज ग्लेज आई थी तो फिट शॉट की क्रिस्टल का हूबहू कॉपी किया हुआ था, और यहाँ पे इस बार भी यहाँ पे इन्होंने कॉपी ही कर लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से देखने को मिलता है। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मैं वॉच फेस आपको दिखाता हूँ, इस तरीके से देखने को मिलता है। मैं अनलॉक वाले लगा के दिखाता हूँ दोनों में ही, ताकि प्रॉपरली यहाँ पे आपको रहे, ठीक है। इस तरीके से देखने को मिलता है। और सिक्सटी हर्ट्ज़ का यूआई नहीं है यहाँ पे, Ambrane की वॉच में थर्टी हर्ट्ज़ का यूआई दे रखा है, और यहाँ पे इस तरीके से मिल जाता है, ठीक है। तो दोनों में ही brightness levels always on display के सिमिलर ही मिल, मिलते हैं देखने के लिए। ये रोटेटेबल क्राउन मिल जाता है इसमें, इसमें भी आपको रोटेटेबल क्राउन मिलता है। बट ये जो beatXP की वेगा है ना, इसमें एक चीज़ बहुत ही अच्छी है, वो है इसका मतलब स्लीक होना, मतलब इस वॉच से स्लीक है ये वॉच, ठीक है। Ambrane की जो मार्बल है इससे काफ़ी स्लीक ये वॉच बन जाती है, देख सकते हो यहाँ पे, क्योंकि ये राउंड कर्व डिज़ाइन के साथ आती है और ये आपको फ्लैट डिज़ाइन टाइप का मिलता है देखने के लिए। पीछे डेडिकेटेड सेंसर दोनों में देखने को मिल जाता है, देख सकते हो इस तरीके से। वैसे स्ट्रैप दोनों का ही आप इंटरचेंज कर सकते हो, twenty two M after market का आप इसमें स्ट्रैप लगा सकते हो दोनों ही वॉचेज़ में, तो ये काफ़ी अच्छा है। इस तरीके से डेडिकेटेड सेंसर के साथ दोनों ही वॉचेज़ देखने को मिलती हैं। येस, दोनों में ही डेडिकेटेड सेंसर मिल जाते हैं। और इसी के साथ साथ साइड बाई साइड मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल्स या सब कुछ एकदम एग्जैक्टली कॉपी कर रखा है, मतलब हज़ार निट्स की ब्राइटनेस से लेके और डिस्प्ले क्वालिटी से लेके ब्लैक बॉर्डर से लेके सब कुछ कॉपी कर रखा है। बट यहाँ पे स्लाइटली ज़्यादा मेरे को ब्लैक बॉर्डर लग रहे हैं Ambrane की मार्बल के as compare to beatXP Vega. आप ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में, क्या पता मेरी आंखें धोखा कर रही हूँ। यहाँ पे अगर हम बात करें, ये रोटेटेबल क्राउन है, पॉलीकार्बोनेट बिल्ड मिलता है इसका, इसमें एल्यूमिनियम केसिंग मिलती है सिक्स थाउजेंड सीरीज जो काफ़ी अच्छी है, इससे प्रीमियम लगती है वॉच। और ये लास्ट टू मीडियम इसके लिए काफ़ी अच्छी है वॉच, ये देख सकते हो beatXP Vega। और ये थिन रिस्ट पे चल सकती है, बट ज़्यादा थिन नहीं होनी चाहिए। ये तो थिन रिस्ट पे नहीं चल पाई क्योंकि इसका डायल साइज़ भी थोड़ा सा बड़ा है और ये थोड़ी सी मोटी भी लगती है इससे, खासकर वेगा से, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ आप सभी से, मतलब मेरे इस यूनिट में थोड़ा सा डिफेक्ट है इस वाले में, खासकर ये थोड़ा सा टिल्टेड है इसका। देखो अंदर की जो AMOLED display थोड़ी सी टिल्टेड है, इसमें देखो एकदम एग्जैक्टली कॉर्नर पे, मतलब एकदम बराबर, और इसमें आपको थोड़ा सा टिल्टेड दिख रहा होगा, ध्यान से देखना जब दिखेगा आपको, है ना। तो <laughs> यही डिफरेंस है। I don't know, इसको मैं रिप्लेस करूंगा, फिर एक अनबॉक्सिंग लेके आऊँगा। रिप्लेसमेंट यूनिट में भी अगर यही इशू निकला तो मेरे ख्याल से यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, तो आपको वेगा के लिए जाना चाहिए। बट अगेन इस वीडियो में भी आपको पता चल जाएगा कि कौन सी वॉच बेटर है कौन सी नहीं है। वैसे अगर आप चैनल पर आई गए तो चैनल को Subscribe कर लो, बेल आइकन कॉल कर दो, इस तरीके के बेस्ट कंपेरिजन आप सभी के लिए आते रहते हैं, ठीक है। तो ऊपर की साइड से स्वाइप करते हैं, टॉगल बैंड मिल जाता है, एकदम कॉपी है तो ऑब्वियसली बात है सबको सेम ही मिल रहा है देखने के लिए। हज़ार निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है इस तरीके से, देख सकते हो, ठीक है।
और सेटिंग पे जाएँ तो यहाँ पे आपको वॉच फेस देखने को मिल जाते हैं और इसमें भी आपको वॉच फेस मिलता है, चार पांच वॉच फेस मिल जाते हैं बेसिकली, ठीक है। I वॉच वाला मेन्यू दोनों में देखने को मिल जाता है, बट beatXP Vega कितनी ज़्यादा स्मूथ है आपको खुद ही पता चल रहा होगा। ये beatXP Vega है बेसिकली और Ambrane की मार्बल लैग कर रही है, ठीक है। सिक्सटी हर्ट्ज का यूआई इसीलिए इसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है beatXP Vega। और यहाँ पे कॉलिंग वाला फीचर मिल जाता है, शॉर्टकट मिल जाता है, तो यहाँ पे कॉलिंग फैसिलिटी भी चेक कर लेते हैं दोनों में ही साइड बाय साइड। यहाँ पे इस तरीके से मिल जाता है और इस तरीके से इसमें मिल जाता है। तो यहाँ पे Ambrane की मार्बल है और beatXP Vega है, तो दोनों का ही लाउडनेस लेवल सेम है। और यहाँ पे कह सकते हो कॉल ट्रांसफ़र का ऑप्शन दोनों में से किसी में नहीं था, वॉल्यूम अप डाउन आप दोनों में ही कर सकते हो, फुल है वैसे वॉल्यूम, ठीक है। तो लाउडनेस आपको इस तरीके से मिलती है, कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलता है, स्विच का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ठीक है। उसी के साथ साथ यहाँ पे आपका ब्राइटनेस लेवल्स मिल जाते हैं, हज़ार निट्स की ब्राइटनेस, तो यहाँ पे सनलाइट विजिबिलिटी भी टॉप की मिल जाती है, यहाँ पे दोनों में ही हज़ार निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, ठीक है। तो हज़ार निट्स की ब्राइटनेस ऐसा नहीं है यहाँ पे कंपनी ने बोल दिया, बट यहाँ पे प्रॉपरली दे रखी है। सेटिंग पे जाते हैं, सेटिंग में भी आपको डिट्टो सारी चीज़ें सेम मिल जाती हैं। थीम्स के बाद यहाँ पे आपको बैक करते हैं, ओके यहाँ से करते हैं। यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे दोनों में ही सेम मिल जाता है और ब्राइटनेस लेवल्स मिल जाता है। स्क्रीन टाइम यहाँ पे 15 सेकंड का मैक्सिमम आप वो कर सकते हो, वैसे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन तो है ही। रिंग वाइब्रेशन म्यूट का ऑप्शन दोनों में देखने को मिल जाता है प्रॉपरली, और इन्फॉर्मेशन मिल जाता है, पावर ऑफ है, रीसेट है और क्यूआर कोड है, पासवर्ड है, <laughs> सब कुछ डिट्टो मतलब कॉपी कर रखा है कंपनी ने, कुछ भी वो नहीं किया है। राइट साइड में स्वाइप करते हैं, शॉर्टकट में जाते हैं और लेफ्ट साइड में आपको ये पूरा का पूरा मेन्यू खुल जाता है। इवन beatXP वालों ने भी कॉपी किया था, वो किया था फिट शॉट की एस्टर को। एस्टर सबसे पहले आई थी, फिट शॉट की क्रिस्टल और एस्टर दोनों में यूआई न्यू लेके आई थी मार्केट में, तो उसके बाद तो सारी कंपनियां कॉपी कर रही हैं। ट्रेनिंग का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे, तो यहाँ पे रेगुलर स्पोर्ट्स में आके वॉकिंग करके देखते हैं, फिफ्टी स्टेप चल के देखते हैं, एक्यूरेसी दोनों में से बेटर किसमें मिलती है। सो मैंने फिफ्टी स्टेप चल लिए और वैसे रेस्ट टू एक ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ काम करता है। यहाँ पे फिफ्टी स्टेप चलने के बाद भी यहाँ पे इस तरीके से एक्यूरेसी मिलती है। और ये है beatXP Vega और ये है आपकी Ambrane की मार्बल, तो दोनों में एक्यूरेसी लेवल डाउन ही है, ऑब्वियस सी बात है। और आगे बात आती है यहाँ पे एसओएस का status, phone, heart rate monitor, dedicated sensor दोनों में ही देखने को मिल जाते हैं, देख सकते हो इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको ब्लड प्रेशर मॉनिटर मिल जाता है, इसमें तो आपको इसमें ब्लड प्रेशर मॉनिटर नहीं मिलता, वैसे मैं रिकमेंड नहीं करूँगा ब्लड प्रेशर मॉनिटर या इवन S P two level आप चेक करें वॉच सेट सेल्फ, ठीक है, मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा आपको। उसके बाद वेदर अपडेट मिल जाता है, म्यूजिक प्लेयर का ऑप्शन मिलता है, दोनों में ही आप सॉन्ग को प्ले कर सकते हो, यस शटर स्पीकर देखने को मिल जाता है। उसके बाद मैसेज नोटिफिकेशन है और अलार्म क्लॉक मिल जाता है देखने के लिए यहाँ पे इस तरीके से। साथ ही यहाँ पे ब्रीथ रिलैक्स का मोड देखने को मिल जाता है और गेम्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, गेम्स का ऑप्शन इसमें देखने को मिलता है, दोनों में ही सेम गेम मिलता है, मतलब बर्ड वाला ही आप खेल सकते हो। वॉइस असिस्टेंट मिल जाता है, फंक्शंस यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, फंक्शंस में चलते हैं, यहाँ पे चेक करते हैं, स्टॉप वॉच है, टाइमर है, फाइंड माई फ़ोन का ऑप्शन मिलता है, फ्लैश लाइट है और कैलकुलेटर मिल जाता है, इवन सेम ही मतलब वो भी है। और बैक करते हैं यहाँ पे, उसके बाद तो वापस से इसमें फंक्शन के बाद सेटिंग है, इसमें भी आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने मिलता है। तो गाइस एज सच दोनों में ज़्यादा चेंजेस नहीं है, मतलब यूआई एकदम डिट्टो कॉपी कर रखा है, तो मैं कुछ अलग नहीं कहना चाहूँगा यहाँ पे, दोनों में सेम ही मतलब है। बट ये है कि गेम में भी आपको दिखता है थोड़ा सा कि मतलब ये थोड़ा सा स्मूथ चल रही है, ये beatXP Vega as compare to Ambrane Wise जो मार्बल है। एग्जिट करते हैं। अभी काम करते हैं, हाथ पे पहनते हैं और ऑक्सीमीटर के साथ एक्यूरेसी टेस्ट करते हैं। फाइनल कंक्लूजन आपको देता हूँ, दोनों में से बेटर कौन सी वॉच रहेगी आपके लिए। सो गाइस मैंने दोनों ही वॉचेस को पहन लिया है। वैसे raise to wake always on display दोनों ही एक साथ काम करते हैं और दोनों की डिस्प्ले क्वालिटी इस तरीके से मिलती है। आप ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में दोनों में से बेटर वैसे कौन सी लग रही है लुक वाइज। यहाँ पे ऑक्सीमीटर मैंने ऑन कर लिया, नाइन्टी नाइन एस दिखा रहा है, एटी टू हार्ट रेट दिखा रहा है हमारा। और यहाँ पे हम हार्ट रेट चेक करते हैं सबसे पहले। वैसे मैं रिकमेंड नहीं करता आप सभी को, ये बजट ब्रैकेट में वॉचेज़ जो है एक्यूरेसी लेकर नहीं आती है, ऑब्वियसली बात है। और अगर आपको एक्यूरेसी चाहिए तो आपको कम से कम पाँच हज़ार से ऊपर खर्च करना पड़ेगा, वो, वो आपका अमेज़ फिट की वॉच हो गई। या अगर आप दस हज़ार तक खर्च कर सकते हो, दस बारह हज़ार रुपये, तो आप सैमसंग की वॉच ले सकते हो, प्रॉपर smartwatch. यहाँ पे S P two ninety nine दिखा रहा है, हार्ट रेट हमारा एटी एट दिखा रहा है। यहाँ पे भी हार्ट रेट की एक्यूरेसी ऑलमोस्ट सिमिलर दिख रही है। S P two level monitor को मैच कर पा रही है यहाँ पे, देख सकते हो। अब गाइस यहाँ पे S P two level check करते हैं। वैसे एस पी टू के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा बिल्कुल भी, आप वॉच से चेक करें, ठीक है। अगर आपको मेडिकल प्रॉब्लम है तो ऑक्सीमीटर से ही चेक करना चाहिए। देखो सिंपल सी बात है, विनर तो मैं नो डाउट यहाँ पे beatXP Vega को बोलूँगा। Build quality guys top notch मिलती है, है ना, और तो सारी चीज़ें सेम ही है। मतलब मैं क्यों जाऊँगा इन्फीरियर बिल्ड क्वालिटी के ऊपर। एम्ब्रेन की जो वाइज मार्बल है, इसका जो प्राइस होना चाहिए था ना मैक्सिमम से मैक्सिमम सोलह सौ रुपये बहुत है इसका प्राइस, सोलह सौ सत्रह सौ रुपये। और beatXP Vega तो आपको ऑन ऑफर दो हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट मिल जाती है। वैसे लो प्राइस लिंक आपको beatXP Vega की दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाके चेकआउट कर सकते हो, अंडर टू थाउजेंड रुपीज़ वाली। और ये तो आपको मिल ही रही है, मतलब चेन वाला स्ट्रैप चाहिए तो बाईस सौ रुपये मिल रहा है, नॉर्मल स्ट्रैप मिल रहा है दो हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में। तो गाइस जिस प्राइस ब्रैकेट में लॉन्च हुई है उतना मेरे को खास नहीं लगा, क्योंकि बिल्ड क्वालिटी में ये बहुत ज़्यादा इन्फीरियर हो जाती है इस वॉच से, ठीक है। तो गाइस ये था एक डीप डाउन कंपैरिजन। अगर आपका क्वेरी इन दोनों वॉचेस के रिगार्डिंग कुछ भी रहता है तो ज़रूर आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। चैनल को Subscribe करे बिना कहीं मत जाना, बेल आइकन कॉल कर दो। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.